नमस्कार दोस्तों। दोस्तों मेरा नाम है Jitender Groover और आप जो ये वीडियो देख रहे हैं ये है Aura Scanner with Jitender. मेरे यूट्यूब के ऊपर, फेसबुक के ऊपर Aura Scanner with Jitender के नाम से और भी वीडियोस चल रही हैं। आप अगर सर्च करेंगे तो इसमें ऐसी ऐसी चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी जो आपकी लाइफ के लिए बहुत ज़रूरी हैं, आपकी लाइफ फैमिली के लिए, आपकी हेल्थ के लिए बहुत ज़रूरी हैं। आपने वीडियोस तो बहुत सारी देखी होंगी, लेकिन कुछ वीडियोस ऐसी हैं जो पर्सनली आप ही के लिए हैं और ये साइंटिफिकली चीज़ें हैं जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। हर घर में एक दो लोग बीमार हैं तो उसका रीज़न Geopathic Stress हो सकता है। तो आप इस वीडियो को एंड तक देख लीजिएगा, इसमें शायद आपके मतलब की बहुत सारी चीज़ें और नॉलेज आपको मिले। तो मैं आज आपको एक चीज़ बताने जा रहा हूँ, Geopathic Stress. तो दोस्तों Geopathic Stress होता क्या है? जियो मतलब है अर्थ और स्ट्रेस मतलब है डिजीज़, यानी कि अर्थ से होने वाली डिजीज़। तो मेरा एक क्वेश्चन है कि क्या आपके घर में अर्थ से निकलने वाली डिजीज़ है? आपको मालूम है इस बारे में? ये किसी को भी नहीं मालूम कि Geopathic Stress होता क्या है, क्या उनके घर के ऊपर Geopathic Stress का असर है। लेकिन हर घर में एक दो लोग बीमार हैं, किसी को कैंसर है, किसी को डायबिटीज़ है, किसी को हार्ट की प्रॉब्लम है, किसी को लंग्स की है, किसी को किडनी की है, किसी को पैरों में स्वेलिंग है, या बॉडी जो है थकी रहती है, बच्चों का ब्रेन काम नहीं करता, आदमी बिजनेस में फेल हो रहा है क्योंकि ब्रेन से उस पर अफेक्ट आ रहा है। ये सब Geopathic Stress की वजह से है। अब ये Geopathic Stress है क्या वो आपको बताता हूँ। एक्चुअली हमारा जो इंसान है, इंसान के ब्रेन की जो फ्रिक्वेंसी है वो है 7.83 हर्ट्स और ऐसे ही अर्थ की फ्रिक्वेंसी है वो भी है 7.83 हर्ट्स। तभी हम इस अर्थ पे हम रह सकते हैं क्योंकि फ्रिक्वेंसी दोनों की मैच करती है। लेकिन जो ज़मीन में नीचे 100-150 फीट नीचे पानी है वो बह रहा है, गंदा पानी है, कोई स्मूथली तो चल नहीं रहा, वो मूव करता रहता है और चलता रहता है। तो उससे एक ऊर्जा क्रिएट होती है, यानी कि एक एनर्जी क्रिएट होती है। और ये एनर्जी निकलती कहाँ है? ये निकलती है कि जैसे आपने देखा होगा कहीं घर बन रहा है तो उसमें डिगिंग कराई जब खुदाई होती है, या फिर कोई फुटपाथ बन रहा है, कोई रोड बन रही है, कोई सीवर लाइन डाली जा रही है, तो उस समय क्या होता है कि अर्थ में क्रैक पड़ने शुरू हो जाते हैं और वो क्रैक जो है वो उस क्रैक के थ्रू जो ज़मीन के नीचे की एनर्जी है वो बाहर आती है और उसका प्रेशर इतना ज़्यादा होता है कि वो अर्थ से आने के बाद 200 फीट ऊपर तक असर करती है, 200 फीट ऊपर तक। तो इसको 200 फीट अगर माने तो कि ग्राउंड फ्लोर ग्राउंड फ्लोर पर रहने वाले आदमी को भी वही सेम इम्पैक्ट आएगा और 200 फीट ऊपर यानी कि 10वीं, 15वीं, 20वीं फ्लोर पे भी रहने वाले आदमी को भी ऊपर वही इम्पैक्ट आएगा। अब ये इम्पैक्ट है क्या, इस बारे में मैं आपको थोड़ा सा ये बताता हूँ। एक्चुअली मैंने आपको बताया कि जो ब्रेन की फ्रिक्वेंसी 7.83 और अर्थ की फ्रिक्वेंसी 7.83, लेकिन ये जो 100-150 फुट नीचे से जो एनर्जी आ रही है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक एनर्जी है ये, इस ये एनर्जी 60, 80, 100, 120, 150, 200 कुछ भी हो सकता है। जितनी ज़्यादा होगी उतना ज़्यादा हमें नुकसान देगी।
तो जब ये आती है तो ये क्या करती है, जैसे मान लीजिए हमारे घर पे आ रही है और हमारा उस पर बेड है और हम सो रहे हैं उसके ऊपर, तो अगर बॉडी के जिस पार्ट के ऊपर से जाएगी धीरे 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 उसको डैमेज करना शुरू कर देगी। जैसे एग्जांपल देता हूँ कि ब्रेन पे से गई तो ब्रेन ट्यूमर या ब्रेन डैमेज हो सकता है, हार्ट पे से जाएगी तो हार्ट अटैक या कॉट डेथ हो सकती है, लीवर किडनी डैमेज हो सकती है, पैरों में जाएगी तो पैरों में स्वेलिंग। हाँ, एक चीज़ और बताता हूँ, जिस घर में ये होती है उस घर में देखा गया है कि रहने वाले जितने भी लोग होते हैं उनका मेंटली वो डिस्टर्ब होते हैं। आप देखो कि आप दिमाग से ही काम करते हो, मेहनत तो मजदूर भी करता है, मार्केट जाता है, सारा दिन मेहनत करता है और पैसे कमाता है, लेकिन जो पढ़ लिख लेते हैं या बिजनेसमैन है वो सब ब्रेन से काम करते हैं। अगर हमारा ब्रेन डिस्टर्ब रहेगा तो आप ये सोचिए कि हमारी लाइफ की ग्रोथ भी खत्म हो जाएगी। और ये Geopathic Stress के बारे में ये कहा जाता है कि ये साइलेंट किलर है। ये धीरे धीरे धीरे, आपने देखा होगा लोग कहते हैं कि कोई ऐब नहीं है, कोई सिगरेट नहीं, कोई पान नहीं, कोई तंबाकू नहीं, कोई नॉनवेज तक नहीं खाते, और लेकिन फिर भी जब डायग्नोज होता है तो एडवांस कैंसर पता लगता है कि इनको दो महीने ही इनके रह गए हैं, या इस तरीके की बड़ी बड़ी डिजीज़ हैं, या हार्ट अटैक तो नॉर्मल हो गया, ठीक है। तो ये Geopathic Stress के बारे में आपको एक चीज़ और बताता हूँ, आपको शायद उससे समझ में आ जाए। आपने ऐसा देखा होगा कि इंडिया में ऐसे बहुत सारे स्पॉट्स हैं जहाँ पे एक्सीडेंट्स होते हैं और वहाँ ये होता है, वहाँ लिखा होता है एक्सीडेंट प्रोन एरिया। ऐसा क्यों है? अगर आप वहाँ किसी गांव वालों से पूछेंगे कि भैया यहाँ, तो बोलेंगे कि भाई यहाँ कहीं बहुत साल पहले कोई एक्सीडेंट हुए थे तो तब से शापित हो गई जगह, मतलब ये अनपढ़ वालों की है। लेकिन साइंस इसको नहीं मानता, साइंस प्रूफ के बेस पे चलता है। तो जब इंजीनियर्स और साइंटिस्ट ने इसके ऊपर रिसर्च किया तो पता लगा कि उस जगह का Geopathic Stress लेवल बहुत ज़्यादा है। कि मान लीजिए आप गाड़ी ड्राइव करके जा रहे हो और वहाँ Geopathic Stress बहुत ज़्यादा है, तो क्या होगा, हार्ट बीट बढ़ जाएगी, यानी कि बीपी आपका बढ़ जाएगा, या फिर ब्लड सर्कुलेशन तो बढ़ता ही है, ब्लड सेल्स जो हैं वो ओवर एक्टिव होने शुरू हो जाते हैं, आंखों का रेटिना घूम जाता है। अगर आप गूगल पे जाके Geopathic Stress के बारे में डिटेल जाना शुरू करेंगे तो बहुत सारी इंफॉर्मेशन मिलेगी आपको। शरीर की ऐसी कोई बीमारी नहीं है जो हमारे को Geopathic Stress से ना लग सके। और आपको ये भी बताता हूँ कि बच्चों और बूढ़ों के ऊपर बहुत जल्दी इंपैक्ट आता है इसका, और जितने भी जवान लोग हैं उनको पाँच साल, सात साल, आठ साल, वो डिपेंड करता है Geopathic Stress की पावर कितनी है, उसकी वो लेवल कितना है। तो जब मैंने आपको बताया 7.83 हर्ट्ज हमारा ब्रेन सहन कर सकता है और ये साइलेंट किलर है और उसको ज़्यादा वाइब्रेशन मिल रही है तो क्या होगा, डिस्टर्ब हो जाएंगे। आज आपने देखा होगा हर घर के अंदर आ, बच्चे जो हैं वो बहुत आर्गूमेंट करते हैं, पढ़ाई में उनका मन नहीं लगता, हम खुद ही डिस्टर्ब रहने लग गए हैं, हमेशा डिप्रेस रहते हैं, डिप्रेशन में रहेंगे या कंफ्यूज रहेंगे, है ना। तो ये जो चीज़ें हैं और जो मैंने आपको बताया बीमारी, आप ये मान के चलिए कि अगर Geopathic Stress के ऊपर आपका बेड है या आप वर्किंग करते हैं, उस जगह आपकी चेयर है, आप ज़्यादा देर बैठते हैं, तो आप मान के चलिए कि आपको बहुत गंभीर गंभीर बीमारियां हो सकती हैं।
तो अब आपने करना क्या है, ये तो मैंने आपको छोटी सी एक इंफॉर्मेशन दी, इसकी डिटेल तो बहुत बड़ी है और इसके बहुत से प्रूफ मिले हैं कि जिन लोगों के घर में Geopathic Stress का लेवल ज़्यादा था उन लोगों की हेल्थ डे बाय डे ख़राब हो रही थी और उनको पता ही नहीं कि ये Geopathic Stress की वजह से है। जैसे ही वो Geopathic Stress का सोल्यूशन किया, उन्होंने remedies करी, उनकी प्रॉब्लम काफ़ी हद तक ठीक भी हो गई। लेकिन आप बताइए, अगर हेल्थ डैमेज होती चली जाएगी और उसको आप रिकवर नहीं कर पाओगे तो क्या होगा? एक दिन ऐसा आएगा कि बहुत बड़ी प्रॉब्लम्स आपको सामने आएंगी कि ये डिजीज़ हो गई, ये डिजीज़ हो गई। तो इसको जानना बहुत ज़रूरी है। तो अब मैं इसको बताता हूँ कि इसको आप जान कैसे सकते हैं। आप, मेरा मोबाइल नंबर है 7065657555, ये मेरा मोबाइल नंबर है। और मेरे आप, अ, चैनल को आप लाइक कर दीजिए और सब्सक्राइब कर दीजिए और शेयर कर दीजिए। दोस्तों, अ, वीडियो तो आप देखते हैं, अगर आप शेयर कर देंगे तो और भी लोगों के पास जाएगी और उनको भी इंफॉर्मेशन मिलेगी। आप मेरे नंबर पे व्हाट्सएप कीजिए और आप अपनी फ़ोटो भेजिए, मैं आपको बताऊंगा कैसे भेजनी है फ़ोटो आपको। मैं उसको स्कैन करके आपको ये बता दूंगा कि आपके घर पे या आपकी बॉडी पे Geopathic Stress का कितना असर है और उसकी रेमेडी बता दूंगा। आप उससे वो जब रेमेडी पूरी कंप्लीट करेंगे तो आप इस प्रॉब्लम से बाहर आ सकते हैं। लेकिन ये, ये साइंटिस्ट और इंजीनियर्स इसको फाइनल कर बता चुकी हैं कि Geopathic Stress की वजह से इतने बड़े एक्सीडेंट होते हैं रोड्स के ऊपर, तभी वहाँ पे, अ, एक्सीडेंट प्रॉन एरिया लिखा होता है और वो फेमस हो जाती है जगह कि यहाँ पे एक्सीडेंट्स होते हैं। ठीक है, तो आप ये सोचिए कि अगर वो रेडिएशन आपके घर पे आ रही है तो आपकी हेल्थ को, आपकी फैमिली की हेल्थ को, आपके ब्रेन को कितना डैमेज कर रही होगी। तो दोस्तों देर मत करिए, आप मेरे नंबर पे व्हाट्सएप करिए, मुझे कॉल करिए, कोई चार्जेस मैं नहीं ले रहा हूँ आपसे। आप मुझे करके एटलीस्ट अपनी इंफॉर्मेशन ले सकते हैं और जब remedies होंगी मैं आपको बता दूंगा कि क्या है। फ़ोन पे तो मैं आपसे कुछ कह ही नहीं रहा ना, आप मुझे डिटेल दीजिए और अपनी इन्फॉर्मेशन लीजिए। तो दोस्तों मैं इंतज़ार करूँगा आपकी कॉल्स का, और आप बस इतना करिए कि मेरे, अ, यूट्यूब चैनल को आप लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए और शेयर कर दीजिए। Thank you very much.